हेलो क्यूटीज, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। तो कैसा जा रहा है आपका दिवाली का फेस्टिवल?
कलर से मैं बर्थडे पे आई जो किया था ना मेरा पिंक कलर का।
आशा करती हूँ अच्छा ही जा रहा होगा। तो गाइस ये है मेरा दिवाली लुक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel. So guys आज मैं करने जा रही हूँ Diwali makeup look. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यूज़ में ले रही हूँ विटामिन सी टोनर। मैं गुड वाइब्स का विटामिन सी टोनर यूज़ में ले रही हूँ। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी गुड वाइब्स का vitamin C serum, face serum मैं यूज़ में ले रही हूँ। तो मैं इस तरीके से फेस सीरम को लगा रही हूँ और अपने हाथों से मसाज कर रही हूँ, जिससे मेरा फेस सीरम मेरे फेस पे चल जाए। अब मैं यूज़ करूँगी ब्लू हेवन का oil free flawless makeup base primer. अब मैं यूज़ करूँगी मेबलिन का 24 आवर्स स्टे फाउंडेशन। तो गाइस मैं फ़र्स्ट टाइम ये फाउंडेशन यूज़ में ले रही हूँ और यकीन मानिए गाइस ये फाउंडेशन इतना अच्छा है, इतना अच्छा है कि मैं आपको क्या बोलूँ। मुझे ये पर्सनली बहुत अच्छा लगा ये फाउंडेशन। अगर आप चाहे तो यूज़ में ले सकते हैं। अब मैं यूज़ में लूँगी मेबलिन का कंसीलर। अब मैं इसे अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। तो गाइस मैं आपको पास से दिखाती हूँ, देखिए मेरा फेस, सच में ये फाउंडेशन बहुत अच्छा है। अब मैं यूज़ में लूँगी कॉम्पैक्ट पाउडर। अब मैं अपने आईब्रोज़ बना रही हूँ। तो गाइस आईब्रोज़ बनाने से फेस में अलग ही लुक आ जाता है, देखिए। अब मैं यूज़ कर रही हूँ पिंक आई शेडो। मैं अपने क्रीज लाइन पे अच्छी तरीके से डार्क पिंक आई शेडो को ब्लेंड करूँगी।
अब मैं एक फ्लफ़ी ब्रश लूँगी, उसमें मैं ले रही हूँ लाइट पिंक कलर। देखिए, और इसे मैं अपने क्रीज लाइन के ऊपर अच्छी तरीके से ब्लेंड करूँगी। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी डार्क पिंक कलर। मैं एक फ्लैट ब्रश में डार्क पिंक कलर लेके उसे आई के आउटर कॉर्नर पे अच्छी तरीके से लगा रही हूँ। देखिए, अब मैं सेम ही फ्लैट ब्रश के दूसरे तरफ डार्क ब्लू कलर लेके उसे आईज़ के आउटर कॉर्नर पे लगा रही हूँ। एकदम लाइट करके लगाना है जिससे आपके आईज़ में अलग सा ही लुक आए। देखिए, तो गाइस मैं अब पहले वाला फ्लफी ब्रश लेके अच्छी तरीके से ब्लू और पिंक आई शेडो, मतलब ब्लू और डार्क रानी आई शेडो को मिक्स कर रही हूँ। अब मैं अपने फिंगर पे सिल्वर और वाइट शिमर लेके उसे अच्छी तरीके से अपने आईलिड पे लगा रही हूँ इस तरीके से। अब मैं फ्लैट ब्रश पे ब्लैक आई शेडो लेके अपने आई लाइन पे लगा रही हूँ। देखिए, मैं अपने दोनों आईज़ पे अच्छी तरीके से लगा रही हूँ। हमें जहाँ आईलाइनर लगाते हैं वहाँ पे लगा के उसे अच्छी तरीके से स्मज करना है। और मैं पहले वाला फ्लफी ब्रश लेके उसमें मैं थोड़ा सा डार्क रानी कलर लेके उसे अपने ब्लैक आई शेडो के ऊपर अच्छी तरीके से स्मज कर रही हूँ। अब मैं यहाँ ले रही हूँ ग्लिटर। मैं यहाँ गोल्डन और white I mean silver glitter लेके अपने आईलिड पे हल्का हल्का लगा रही हूँ अच्छी तरीके से।
और जो एक्स्ट्रा ग्लिटर मेरे आई लाइन पे लगा है, जहाँ पे मैंने ब्लैक आई शेडो लगाया है, मैं ब्रश की हेल्प से उसे हटा दूँगी। देखिए गाइस, मैं आइज़ के नीचे डार्क रानी कलर लेके उसे अच्छी तरीके से लगा रही हूँ। देखिए गाइस, सेम वैसे ही मैं ब्लैक आई शेडो लेके उसे अच्छी तरीके से आइज़ के नीचे स्मच कर रही हूँ। अब मैं यहाँ यूज़ में लूँगी आई लैशेस। मैं यहाँ लाइनर लगा रही हूँ जिससे मेरा आई लैश अच्छी तरीके से लग जाए। मैं यूज़ में लेती हूँ मैग्नेटिक आई लैशेस। तो गाइस, मैं यहाँ पे दोनों आईज़ पे आई लैशेस लगा ली हूँ। अब मैं यूज़ में ले रही हूँ ब्लशर। देखिए, दिवाली का फेस्टिवल हो और हाइलाइटर ना हो ये तो हो ही नहीं सकता, इसलिए मैं यहाँ गोल्डन हाइलाइटर को लगा रही हूँ। देखिए गाइस, नेक्स्ट मैं लगाऊंगी लिपस्टिक। ये है एन वाई बे की लिपस्टिक। तो गाइस, अब आ रहा है मेरा फाइनल लुक। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। बाय।
Ready.
कैसे लग रहे हैं हम? आज तो हम सुंदर लग रहे हैं। आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें ना मेरे चैनल को। मैं अपना इतना मेकअप लगा के वेस्ट कर रही हूँ, अपना फेस ख़राब कर रही हूँ। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद।
कितना अच्छा।